हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी लोग का अपने channel R S P study point पर। उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो जैसा कि फिजिक्स में हम लोग पहला चैप्टर पढ़ चुके हैं, अगर आप पहला चैप्टर अभी तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ी हुई है, आप जाके उसको देख लीजिए पहले, उसके बाद इस चैप्टर को पढ़िए। अगर आप इस चैप्टर को पहले पढ़ना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत आपको कम समझ में हो सकता है, इसलिए हम कह रहे हैं पहला चैप्टर आप पढ़ लीजिए, उसके बाद इस चैप्टर पढ़िए, जिससे आपको ये ज्यादा समझ में आएगा, क्योंकि वो सेकंड चैप्टर जो है पहले चैप्टर के आधार पे बनाया गया है। ठीक है, यहाँ पे सेकंड चैप्टर हमारा आज स्टार्ट होता है, उसका नाम क्या है, electric potential and capacitance. ठीक है, तो हमारा सेकंड चैप्टर का ये पहला लेक्चर है। पहले लेक्चर में आज का हमारा क्लास स्टार्ट होता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल से। चलिए फिर हम देखते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है। The electric potential may be defined as the amount of work done in moving a unit positive charge from infinity to infinity to another point, यानी एनी भी पॉइंट कह सकते हैं, ठीक है, ऑफ ऑब्जर्वेशन। मतलब हमारा कहने का यह है इसमें कि हम किसी भी इंफिनिटी चार्ज पे, मतलब कोई भी इंफिनिटी पे हमारा एक चार्ज रखा हुआ है या पड़ा हुआ है, उसको हम अगर लेके आएंगे एक पॉइंट पे, क्या है, एनी पॉइंट पे, हम उसको किसी भी पॉइंट पे लेके आएंगे तो वहां पे हमें क्या करना पड़ेगा, वर्क डन करना पड़ेगा। वर्क डन मतलब हमको कुछ वर्क करना पड़ेगा, वो पॉइंट तभी तो यहाँ पे आएगा, वो चार्ज तभी तो आएगा इस पॉइंट पे। मान लीजिए ये हमारा क्या है, इंफिनिटी है, ठीक है, ये हमारा इंफिनिटी है, यहाँ पे क्यू not charge हमारा पड़ा हुआ है। क्यू not मतलब एक टेस्ट चार्ज है, मतलब एक छोटा सा चार्ज। टेस्ट चार्ज क्या होता है, बहुत छोटा सा चार्ज होता है, ठीक है। ये हमारा यहाँ पे पड़ा हुआ है। अब हमको इसको इस पॉइंट पे लाना है, कहां पे लाना है, इस पॉइंट पे लाना है। इस पॉइंट पे लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वर्क डन। ठीक है, तो यहाँ पे इस पॉइंट पे लाने के लिए, ये पॉइंट मान लीजिए P है, तो इस यहाँ पे लाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, वर्क डन। तो ठीक है, तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का, वो हो जाएगा work done work done by work done by जो हम क्या ला रहे हैं यहाँ पे, चार्ज ला रहे हैं, ठीक है। ये हम क्या हो जाएगा, ये हमारा किसका फॉर्मूला हो जाएगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को सबसे पहले हमें जानने की बात यह है कि इसको हम डिनोट किससे करते हैं, इसको हम डिनोट करते हैं V से, ठीक है, V से हम इसको डिनोट करते हैं, यानी हम यहाँ पे V लिख सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं समझ सकते हैं, मतलब अभी आप इसलिए बोल रहे हैं, आप पहला चैप्टर जाके पढ़ लीजिए, जिससे आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पे भी आप ये भी लिख सकते हैं E P, यानी यहाँ पे और लगा लीजिए, आप चाहे ई पी लिखिए मतलब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल लिख लीजिए, और चाहे आप V लिखिए। V तो हम डिनोट करते हैं, मतलब जो हमने लिखा जाता है वो क्या लिखा जाता है, V लिखा जाता है, लेकिन अगर आप चाहते हैं ई पी लिखने के लिए तो ई पी भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो जाता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ठीक है। अब हम देखते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्वांटिटी क्या होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है, वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है। देखिए यहाँ पे it is scalar quantity, मतलब क्या है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है हमारा वो स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। Its S I unit is volt, इसकी एस आई यूनिट क्या होती है, वोल्ट होती है, ठीक है। इसकी एस आई यूनिट क्या होती है, वोल्ट। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की एस आई यूनिट वोल्ट होती है। टिक the correct option में एक क्वेश्चन में एक नंबर में इसका क्वेश्चन आता है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की यूनिट क्या होती है, तो वो वोल्ट होती है, ठीक है। अब हम देखते हैं हमारा थर्ड पॉइंट है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। अब हम देखते हैं यहाँ पे क्या था हमारा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल था, अब हमको देखना है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। अब हमको डिफरेंस देखना है, तो electric potential difference may be defined as the amount of work done in moving moving ion moving as unit positive charge from one point to another point. मतलब क्या कहने का है, इसमें भी तो वही था, नहीं इसमें थोड़ा चेंज था, इसमें भी थोड़ा चेंज है। इलेक्ट्रिक डिफरेंस पूछ रहा है, यहाँ पे क्या है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस पूछ रहा है, मतलब कोई भी हमको दो पॉइंट डिसाइड है, मतलब यहाँ पे क्या था, हमको ये पॉइंट इंफिनिटी से लाना था, लेकिन अब ये मान लीजिए हमारा पॉइंट क्या है, बी है, ठीक है, ये ए पॉइंट है, ठीक है। हम यहाँ पे पॉइंट डिसाइड कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारा क्या लिखा गया है देख लीजिए आप, one point to another point, ये पॉइंट ये हो गया, एक पॉइंट ये हो गया, ठीक है। अब हमको यहां से यहां लाना है, यहां से यहां जब लाएंगे हम तो हमारा क्या करना पड़ेगा, हमको वर्क डन करना पड़ेगा, मतलब कुछ वर्क करना पड़ेगा तभी तो आएगा वो। जब हमको वर्क करेंगे हम वो, जब हम इसमें वर्क करेंगे तो वो हमारा क्या हो जाएगा, work done by charge. Charge क्या है, यही हमारा जो हम यहां से चार्ज लेके आ रहे हैं उसको हम डिवाइड कर देंगे, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, यानी भी अगर आप छोटा सा लिख सकते हैं डिफरेंस, ठीक है, आप यहाँ पे छोटा सा डिफरेंस लिख दीजिए जिससे आपको ये पता चल जाए कि हम क्या किस चीज का फॉर्मूला लगाए हैं, ठीक है। और यहाँ पे पॉइंट पॉइंट चार्ज है, मतलब हमको क्या दिया गया है, पॉइंट डिसाइड है, तो यहाँ पे हम शॉर्ट फॉर्म में अगर लिखें इसका फॉर्मूला तो ये हो जाएगा V is equal to W A B by charge है, तो यहाँ पे क्यू लिख दीजिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप सोच रहे हैं ए बी क्यों लिखा गया, ए बी इसलिए लिखा गया क्योंकि हमारा एक पॉइंट से बी पॉइंट पे ले जाना था या बी पॉइंट से ए पॉइंट पे लाना था, इसलिए हम जो पॉइंट गिवन है उसको मल्टीप्लाई में कर देंगे जिससे हम वर्क कर रहे हैं, ठीक है। यही हमारा इस पे हम वर्क कर रहे हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं हमारा अब हम देखते हैं अपना फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट में क्या है, electric potential is independent of path. Electric potential क्या है, इंडिपेंडेंट पाथ है, इसका पाथ कोई डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। Independent path because electric force is conservative. Electric force क्या है यहाँ पे, इलेक्ट्रिक फोर्स कंजर्वेटिव है। अब कंजर्वेटिव क्या होता है, कंजर्वेटिव जो होता है वो मतलब पाथ पे डिपेंड ना हो, उसे तो हम कंजर्वेटिव कहते हैं, ठीक है। अगर नॉन कंजर्वेटिव क्या होता है, जो पाथ पर डिपेंड हो। अगर इसके बारे में आपको बहुत ज्यादा जानकारी अच्छे से लेना है तो इसमें आप जाके यहाँ पे आई बटन पे देखिए वीडियो दिख रही है, पहले आप जाके उसको देख लीजिए, आपको कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव में पॉइंट टू पॉइंट आपको समझ में आ जाएगा होता क्या है, ठीक है। अब हम देखते हैं इसका फॉर्मूला ड्राइव करते हैं, फॉर्मूला कैसे आता है। तो हम यहाँ पे किसका फॉर्मूला ढूंढ रहे हैं या ड्राइव कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का। इसको हम पोटेंशियल लिख दिए, ठीक है। पोटेंशियल को हम डिनोट किससे करते हैं, वी से करते हैं। तो वी, अब हमको किसी भी पॉइंट चार्ज को अगर हम किसी पॉइंट चार्ज पे लाएंगे तो क्या करना पड़ेगा, वर्क डन। तो work done by test charge, test charge क्या है हमारा, एक छोटा सा चार्ज, मतलब किसी भी इंफिनिटी से हम लेके आ रहे हैं पॉइंट पे, तो हमको क्या करना पड़ा, वर्क। और हम किसको ला रहे हैं, चार्ज को, इसलिए हम चार्ज से डिवाइड कर देंगे तो हमारा हो जाएगा work done by test charge, ठीक है। अब इसको हम अगर शॉर्ट फॉर्म में लिखे तो W by Q not लिख सकते हैं। क्यू not इसलिए लिखा गया क्योंकि ये टेस्ट चार्ज है, ठीक है। अब ये टेस्ट चार्ज है इसलिए हम इसको क्यू not लिखे हैं। अगर यहीं पे सिर्फ चार्ज होता, यानी ये लिखा गया होता work done by charge, work done by charge लिखा गया होता, तो वर्क डन बाय चार्ज का क्या होता हमारा, वर्क का तो हो जाता हमारा W, ठीक है, वर्क का W और चार्ज का हमारा Q, ठीक है। अब ये हमारा हो जाता सिर्फ Q। अब आप ये सोचेंगे यहाँ पे Q not लिखा है, यहाँ पे Q किसे किस लिए, क्योंकि यहाँ पे चार्ज है और यहाँ पे टेस्ट चार्ज है। टेस्ट चार्ज और चार्ज में अंतर होता है, इसलिए यहाँ पे Q लिखा गया और यहाँ पे Q not लिखा गया है, ठीक है। तो आपको ये पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम देखते हैं नेक्स्ट। चलिए फिर अब हम देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में हमारा क्या है, define one volt. One volt को हमें क्या करना है, डिफाइन करना है, मतलब वन वोल्ट होता क्या है, ठीक है। तो चलिए फिर one volt if it take one joule, क्या है, वन जूल टेक करना, मतलब हमको वन जूल लेना है। Work done is work is done, ठीक है, in carrying a charge of one coulomb from infinity to given point. मतलब क्या करना है हमको, इंफिनिटी से एक चार्ज को लेना है, वन कूलम का चार्ज लेना है, जिसको हमें इंफिनिटी से क्या करना है, गिवन पॉइंट पे लाना है। गिवन पॉइंट पे लाना है तो जो उसको हमारा वर्क डन होगा वो हमारा क्या होगा, वन जूल होगा। मतलब कि आप ये कह सकते हैं one joule one joule by one coulomb, ठीक है, one joule by one coulomb. तो ये हमारा क्या होगा, वन वोल्ट होगा। ये हमारा क्या होगा, वन वोल्ट होगा, ठीक है। वन वोल्ट इक्वल टू क्या होगा, one joule by one coulomb. मतलब क्या है हमारा फॉर्मूला इसका क्या होता है, work done, work done by charge, ठीक है, फॉर्मूला यही होता है। तो वर्क डन हमारा क्या है, वन जूल, और चार्ज हमारा क्या है, वन कूलम, तो हमारा हो जाएगा one joule by one coulomb, ठीक है। अब हम देखते हैं इसका डायमेंशन फार्मूला क्या होता है। डायमेंशन फार्मूला किसका देखेंगे हम, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का डायमेंशन फार्मूला देखेंगे, जो कि हम पहले यहाँ पे आप लोग को देखिए बता चुके हैं। One volt equal to one volt equal to one joule by one coulomb, one volt equal to one joule by one coulomb होता है, ठीक है। अब अब इसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं V, मतलब वोल्ट को हम V से लिखते हैं तो V हो जाएगा V equal to work by charge. Work by charge को हम और शॉर्ट फॉर्म में लिखें तो W by Q लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम इसका वर्क का हमारा डायमेंशन फार्मूला क्या होता है, वो होता है एम एल की पावर टू टी की power minus two by A T. A T क्या है हमारा चार्ज का डायमेंशन फार्मूला है, ठीक है। अब हम इसको जब कन्वर्ट करेंगे इसमें तो वो हो जाएगा, यहाँ पे क्या है ए टी है, मतलब टी है ऊपर और ए ऊपर है नहीं, इसलिए ए में परिवर्तन होगा नहीं, ऊपर जाएगा माइनस ए वन हो जाएगा और टी में परिवर्तन हो जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा फाइनली हमारा जो आएगा वो हो जाएगा एम एल की पावर टू टी की पावर माइनस थ्री, यहाँ पे टू है ये ऊपर जाएगा प्लस वन हो जाएगा, मतलब माइनस थ्री हो जाएगा, यहाँ पे प्लस में है ऊपर जाएगा माइनस में हो जाएगा, ये भी माइनस में है तो दोनों ऐड हो जाएगा, लेकिन साइन क्या रहेगा, माइनस क्या रहेगा, ठीक है। तो एम एल की पावर टू टी की पावर माइनस टू ए की पावर माइनस वन, यहाँ पे नीचे है प्लस में ऊपर है ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, फाइनल इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का हमारा डायमेंशन फार्मूला होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का हमारा डायमेंशन फार्मूला फाइनल। तो इस लेक्चर को हम यहीं तक रखते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो आप लोग को अच्छे से समझ में आ गई होगी, अगर अच्छे से समझ में आ गई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए, जिससे आपसे वीडियो मिस ना हो और आपका चैप्टर सीरियल वाइज चलता रहे, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।